What's up guys, welcome to my channel NCERT Blaster. Today we are going to start first chapter of class 11 that is The Living World. ठीक है, देखो इस चैनल में हम जो है NCERT की बुक को लाइन बाय लाइन कवर करेंगे। इससे दो फायदे होंगे, एक तो कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा, सेकेंडली जो है आ, अपना जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जैसे नीट हो गया तो उसमें क्या है NCERT से लाइन बाय लाइन काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो आपको थोड़े बाद में समझ आएंगे। ठीक है, तो देखो ओवरव्यू तो जो है वो आपको पढ़ना है, ठीक है, वो स्कूल का काम है आपका, या घर में आप बैठे बैठे पढ़ लो। हम स्टार्ट करते हैं 1.1 से। ठीक, चलो क्या है, what is living. Living क्या होता है भाई, नाम से ही पता चल रहा है कि क्या होता है लिविंग। वो जो जिंदा है वो लिविंग है, हम जिंदा है हम लिविंग है, आप जिंदा हो आप लिविंग हो, प्लांट जिंदा है प्लांट्स लिविंग है। ठीक है, तो जो जिंदा है, जिंदा इन the sense जो बहुत सारे लाइफ प्रोसेसेस को ऑक्यूपाई कर रहा है या कंप्लीट कर रहा है बोल सकते हैं। ठीक है, जिस प्रोसेस में है, जैसे आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा लाइफ प्रोसेस वाले चैप्टर में, डाइजेशन हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, डाइजेशन हो गया, सॉरी सर्कुलेशन हो गया, तो इस तरीके के जो प्रोसेस है, रिप्रोडक्शन हो गया, तो ये सारे प्रोसेसेस क्या है, लाइफ प्रोसेसेस हैं, जो कौन करता है, लिविंग बींग्स करते हैं। ठीक है, तो उन्हीं के बारे में हम पढ़ेंगे। When we try to define li- living, we conventionally look for distinctive characteristics exhibited by living organisms. तो हमको इसमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को देखना है जो कौन परफॉर्म करता है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स परफॉर्म करते हैं। फॉर एग्जांपल ग्रोथ, मतलब कंटिन्यू ग्रो करते जाना, reproduction again and again production करना, जनरेशन बाय जनरेशन लाइफ की कंटिन्यूटी को मेंटेन करना, एबिलिटी टू सेंस एनवायरनमेंट, ठीक है कि एनवायरनमेंट कैसा है, आज ठंडा है, आज गर्म है, आज मौसम अच्छा है, आज शीतलहर चल रही तो आज नौतपन चल रहा है, ये जो चीज़ें हैं ये क्या होती है, ये एबिलिटी टू सेंस एनवायरनमेंट है। And mount to a suitable response come to our mind immediately as unique features of living organisms. देखो क्या होता है, कई सारे कंडीशंस होते हैं जिसमें हमको इमीडिएटली हमारा ब्रेन जो है वो रिस्पॉन्स करता है। जैसे आपके गाल में एक मच्छर बैठा हुआ है, आपको पता है उसने आपको काटा, आपने कस के उसको मारा, वो मर गया, ये आपका इमीडिएट क्या था, रिस्पॉन्स था। ठीक है, बोलते हैं ना कि मच्छर ने काटा वो उसका जुनून था, आपने खुजलाया ये आपका सुकून था, तो ये क्या हो गया, ये जो है आपका इमीडिएट फीचर हो गया। ठीक है, चलो आगे चलते हैं अपन। हम्म, कहाँ थे भाई, ठीक है, one can add a few more features like metabolism. Metabolism क्या होता है कि जो खाना हमने खाया है उसमें से कितना एब्जॉर्ब हो रहा है और कितना हमारी बॉडी में एज अ फैट स्टोर हो रहा है और कितना एक्सक्रीट हो रहा है, तो वो जो टोटल रेशियो होता है ना उसी को हम मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। जो प्रोसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन होता है उसको मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। एबिलिटी टू सेल्फ रेप्लिकेट, अब सेल्फ रेप्लिकेट क्या चीज़ है, देखो सेल्फ मतलब होता है अपना, रेप्लिकेट मतलब, मतलब होता है डबलिंग करना, किसी भी चीज़ को डबल करना। ठीक है, तो ये क्या हो गया, सेल्फ रेप्लिकेट हो गया। हमारे जो सेल्स होते हैं वो क्या होते हैं, कंटिन्यूसली ग्रो करते हैं, कंटिन्यूसली खुद को डबल करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं। तो ये भी किसका कैरेक्टर है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का कैरेक्टर है। सेल्फ ऑर्गेनाइज, अपने आप को ऑर्गेनाइज करना, जैसे कि, अ, कुछ डिजीजेस होते हैं ना जिसको इम्यून डिजीज बोलते हैं, जैसे कि हमारी बॉडी में यदि कोई बाहर से वायरस आता है तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ बनाती है, लेकिन हमारे खुद के बॉडीज़ के अगेंस्ट एंटीबॉडी नहीं बनाती है। तो ये होता है सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन का फीचर। इसके अलावा है आपका intellect and emergence to this list. इसी तरीके की जो चीज़ें हैं ये क्या होती हैं, ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। एक बार क्विक रिवीजन करते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। ग्रोथ होता है, रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, एबिलिटी टू सेंस एनवायरनमेंट होता है, अ, अ, उसके अलावा जो है इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है, मेटाबॉलिज्म होता है, सेल्फ रेप्लिकेशन होता है, सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो ये सब जो चीज़ें हैं ना, ये क्या होती है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। मतलब आपके एग्जाम में यदि आया कि write few characteristics of living things, तो आपको ये सारी चीज़ें उसमें मेंशन करनी है। आगे बढ़ते हैं। ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स ग्रो, सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। बच्चा है, छोटा सा है, पैदा हुआ है, आगे ग्रो करेगा, बढ़ेगा, ठीक है, ग्रो करते हैं। अच्छा, इसके आगे जो है इसको आपको इंपॉर्टेंट मार्क करना है, ठीक है। Increase in mass and increase in number of individual are twin characteristics of growth, ठीक है। क्या क्या बोला गया है देखो, ठीक, क्या क्या बोला गया है, increase in mass and increase in number, ठीक है। किसमें किसमें इंक्रीज होना चाहिए, मास और नंबर, दोनों में जो इंक्रीज होगा वो क्या होगा, ग्रोथ का कैरेक्टरिस्टिक्स है। अब इंक्रीज इन मास क्या होता है, mass in the sense weight, कि कोई भी बच्चा है यदि बड़ा हो रहा है तो उसका वेट क्या होगा, इंक्रीज होगा। इंक्रीज इन नंबर क्या होता है, सेल्स जो होता है ना बॉडी के, वे कंटिन्यू ग्रो करते हैं, ग्रो करते हैं, ग्रो करते हैं। देखो इंक्रीज इन नंबर मतलब ये नहीं होगा कि दो हाथ है तो दो हाथ से चार हाथ हो गए, दो पैर से चार पैर हो गए। इंक्रीज इन नंबर मतलब होता है कि जो बॉडी के सेल्स है वो कंटिन्यूसली ग्रो करेंगे। तो ये जो दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स है वो किसके होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो ग्रोथ को शो करते हैं, ठीक है। और multicellular organism grows by cell division. Multicellular organism कैसे डिवाइड करते हैं, सेल डिवीजन के थ्रू। अच्छा, आपको कमेंट सेक्शन में ये कमेंट करना है कि ह्यूमंस जो हैं वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स है या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। इसके अलावा जो भी डाउट्स आपको आते जाएंगे ये भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछेंगे। चलो, in plants this growth by cell division occurs continuously throughout their life span. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई गई है कि प्लांट्स में क्या होता है, ठीक है, ग्रोथ जो है वो कंटिन्यू चलते रहता है, पूरी की पूरी उनके लाइफ स्पैन में चलते रहता है। अब लाइफ स्पैन क्या होता है, प्लांट्स में क्या होता है भाई, ग्रोथ जो है वो कहाँ चलता रहता है, पूरे के पूरे लाइफ स्पैन में चलता रहता है। लाइफ स्पैन वो टाइम पीरियड होता है from birth to the death of an organism. जब तक कि जब पैदा हुआ, जब ग्रो हुआ, सॉरी जब पैदा हुआ तब से लेके उसके डेथ के टाइम तक के जो पूरा उसका लाइफ पीरियड होता है ना, उसी को लाइफ स्पैन बोला जाता है। मतलब एक प्लांट जो है जब वो सीड से प्लांट बनता है तब से लेके जब वो आ, मर जाता है, वो ख़त्म हो जाता है, सूख जाता है, तब तक के उसका जो टाइम होता है ना उसमें वो कंटिन्यूसली ग्रो करते रहता है, जबकि ह्यूमंस में ऐसा नहीं होता है। अच्छा, एक और चीज़, एनिमल्स जो है ना इनमें ऐसा नहीं होता है बोला गया, और ह्यूमंस जैसे हम जो है ना, ह्यूमंस जो है ना वो भी अका-, वो एनिमल किंगडम में ही आते हैं, ठीक है। तो देखो दिया हुआ है, in animals this growth is seen only up to a certain age. Animals में इंक्लूडिंग ह्यूमंस क्या होता है कि एक सर्टेन एज तक के ही ग्रोथ होती है, उसके बाद फिर ग्रोथ होनी बंद हो जाती है। फॉर एग्जांपल मेल्स की एवरेज हाइट जो होती है वो अप्रॉक्स फाइव, टेन, फाइव इलेवन, सिक्स फीट तक के होती है। फीमेल्स की five three, five four, five five तक की होती है। इसके अलावा दस दस फीट तक के तो ये लोग नहीं बढ़ते हैं। बट प्लांट्स में क्या होता है कि उनकी लाइफ स्पैन के हिसाब से उनकी ग्रोथ कंटिन्यूसली होते रहती है, बट एनिमल्स में एक सर्टेन एज तक की ही ग्रोथ होगी। However, cell division occurs in certain tissues to replace host cells. लेकिन देखो, अ, टिश्यूज जो होते हैं ना, अच्छा टिश्यूज क्या होता है, tissues are the group of cells. जैसे कि हमारा, अ, आरबीसी है, रेड ब्लड कॉर्पसल्स है, वो भी एक तरीके के सेल्स हैं। तो उसमें क्या होता है, कंटिन्यूसली डिवाइड हो रहा है, ग्रो हो रहा है, डेथ हो रही है और फिर उसको रिप्लेस करने के लिए न्यू सेल्स आ जा रहे हैं। तो ये प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू चलते रहती है। लेकिन और टोटल जो ग्रोथ होगी ह्यूमंस में या एनिमल्स में वो क्या होगी, एक सर्टेन एज तक के ही होगी, ठीक है। Unicellular organisms grow by cell division. Unicellular जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो किस तरीके से डिवाइड करते हैं, सेल डिवीजन, मतलब उनका सेल जो है वो कंटिन्यूसली ग्रो करेगा। अब यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स की एग्जांपल सोचते हैं अपन, अमीबा हो गया, हाइड्रा हो गया, ये, अ, ये सब जो है वो किसके एग्जाम्पल्स है, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स है। मतलब एक ही सेल होगा जो सारे के सारे फंक्शंस को इनके, अ, एक्टिवेट करेगा। One can easily observe in this in in vitro culture by simply counting the number of cells under microscope. अब यहाँ पे एक वर्ड यूज हो रहा है इन विट्रो कल्चर, ठीक है, जिसको भी पता होगा इन विट्रो कल्चर वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। इन विट्रो कल्चर, देखो इन विट्रो कल्चर क्या होता है, ऐसा कल्चर जो हम लैब में प्रिपेयर करते हैं। जैसे आप लोगों ने स्कूल में करते होगे, स्लाइड्स बनाते हो लैब में, स्लाइड्स बना के उसको माइक्रोस्कोप में देखते हो, उसी तरीके से अलग-अलग सेल्स का या टिश्यूज़ का या अमीबा वगैरह हो गया, इन सब का कल्चर बना के इन सबको ग्रो करवा के उनका प्र-, प्रॉपर स्लाइड प्रिपेयर करके जब उसको माइक्रो, अ, माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व करते हैं तो क्या होता है, इनके सेल नंबर्स को या इनकी ग्रोथ को हम जो है, अ, व्यू कर सकते हैं, ईजिली हम उनको ऑब्जर्व कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। In majority of higher animals and plants growth and reproduction are mutually exclusive events, ठीक है। तो बहुत सारे जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं, हायर प्लांट्स मतलब कि जैसे कि बड़े-बड़े प्लांट्स हो गए हैं या बड़े-बड़े जो एनिमल्स हो गए हैं या ह्यूमंस हो गए हैं, ठीक है, मैमल्स हो गए हैं बेसिकली, तो इन सब में क्या होता है कि एक्सक्लूसिव कैरेक्टर है भाई ग्रोथ।
और रिप्रोडक्शन भी। One must remember that increase in body mass is considered as growth. अच्छा, यदि आपसे ये क्वेश्चन आया एमसीक्यू के फॉर्म में कि इंक्रीज इन बॉडी मास को हम ग्रोथ में लेंगे या नहीं लेंगे, तो बिल्कुल लेंगे, क्योंकि जब एक कोई बच्चा पैदा होता है वो तीन चार, सॉरी ढाई तीन किलो का होता है, बढ़ते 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 वो एक सर्टेन ग्रोथ लेता है, एक सर्टेन वेट ऑक्यूपाई करता है, एक सर्टेन मास ऑक्यूपाई करता है, तो इसलिए वेट या मास भी जो है वो ग्रोथ का एक कैरेक्टरिस्टिक बिल्कुल है, ठीक है। Non living object also grow if you take increase in body mass as criteria for growth. अच्छा, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स भी क्या होंगे ना कि ग्रो करेंगे किस केस में, यदि हम सिर्फ और सिर्फ बॉडी मास को एज अ क्राइटेरिया ले रहे हैं किसका, ग्रोथ का। देखो इसका एक, एक एग्जाम्पल समझते हैं। सपोज आपके घर में एक कबर्ड रखा हुआ है, एक अलमारी रखी हुई छोटी सी, ठीक है, या शू रैक रख, शू रैक रखा हुआ है आपका, तो आपने क्या किया, उसको अच्छे से साफ किया, वो बाहर पड़ा हुआ है, और आप फिर क्या किया, आप घूमने चले गए। जब आप आके देख रहे हैं तो शू रैक में क्या होगा, बहुत अच्छी सी मोटी सी धूल की लेयर जमी होगी। जब आप उसका प्रीवियस वेट मेज़र किए होंगे और बाद में आप उसका वेट मेज़र करेंगे तो उसका वेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो इससे क्या आप ये बोल सकते हैं कि भाई मेरा शू रैक तो ग्रो कर गया है करके बड़ा हो गया है, ऐसा बोल सकते हो क्या? नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि उसमें एक सरफेस आके जम गई है, उसमें एक एक्यूमुलेशन हो गया है, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ बॉडी मास की ग्रोथ को हम ग्रोथ का क्राइटेरिया नहीं लेंगे, but it is also criteria for the growth. ये डिफरेंस समझना, यदि कोई डाउट आते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। आगे चलते हैं। In living organisms growth is from inside. अच्छा, लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो कहाँ से ग्रो करते हैं? इनसाइड ग्रो करते हैं। इनसाइड मतलब उनमें सेल्स ग्रो करते हैं, ऑर्गन्स ग्रो करते हैं, डेवलप होते हैं, इस तरीके से मेजर फंक्शंस परफॉर्म किया जाता है। Growth therefore can not be taking taken as defining property of living organisms, ठीक है। तो इसलिए ग्रोथ क्या होता है, एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं हो सकती है। Conditions under which it can be observed in all living organisms have to be explained and then we understand that it is characteristic of living organisms और dead organisms cannot grow. Growth जो होते हैं और ग्रोथ के साथ जो बहुत सारी प्रोसेसेस होती है वो सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स में हो सकती है, डेड ऑर्गेनिजम्स में ये चीज़ें नहीं होती है, क्योंकि अल्टीमेटली सेल्स डेड होने लग जाते हैं। जैसे जैसे सेल्स उनके डाई होंगे ऑर्गन्स भी जो है वो डाई होने लगेंगे, फंक्शन सारे स्टॉप हो जाएंगे और अल्टीमेटली बॉडी की क्या होगी, डेथ हो जाएगी। चलो आगे चलते हैं। Reproduction likewise is a characteristic of living organism. अच्छा, रिप्रोडक्शन क्या है? रिप्रोडक्शन मतलब अगेन एंड अगेन प्रोडक्शन, ठीक है। रिप्रोडक्शन का मतलब है कि वापस से जो है एक ऑर्गेनिज्म जो है वो दूसरे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस कर रहा है। जैसे कि हमारे ग्रैंड पेरेंट्स ने हमारे पेरेंट्स को प्रोड्यूस किया, हमारे पेरेंट्स ने हमको प्रोड्यूस किया, ये जो है ये रिप्रोडक्शन है। इसी तरीके से आप अपने बच्चों को प्रोड्यूस करेंगे। ये जो है ये मेंटेन करेगा किसको, लाइफ की कंटिन्यूटी को। In multicellular organism reproduction refer to the production of progeny possessing features more or less similar to those of parents. मतलब क्या है, देखो इस लाइन को गौर करना थोड़ा सा, आ, कुछ वर्ड्स हैं जो शायद आपको थोड़े से टेक्निकल लगे, देखते हैं अपन समझने की कोशिश करते हैं।
इन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स, कौन से ऑर्गेनिजम्स? Multi cellular organisms, reproduction refers to the production of progeny. Progeny क्या होता है? प्रोजेनी मतलब सिंपली चिल्ड्रन, बच्चे, ठीक है। Production of progeny possessing features more और less similar to those of parents. मतलब रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें पेरेंट्स अपने प्रोजेनी को, अपने बच्चे को बर्थ देते हैं जो कुछ हद तक या थोड़ा सा ज़्यादा मतलब मिलता जुलता किससे होगा, अपने पेरेंट्स से वो मिलता जुलता होगा, ठीक है, सिमिलर होगा। कुछ ज़्यादा सिमिलर होते हैं, कुछ कम सिमिलर होते हैं। Invariably and implicitly we refer to sexual reproduction, ठीक है। बेसिकली अपन किसकी बात कर रहे हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है, जिसमें मेल एंड फीमेल दोनों का इन्वॉल्वमेंट होता है, उसको हम बोलते हैं sexual reproduction. Organisms reproduce by asexual means also. अच्छा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है, जो लोअर एनिमल्स होते हैं ना, या जो अपन बोल सकते हैं जो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे एल्गी हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ये सब में क्या होता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी मिलता है, ठीक है। अमीबा हो गया, हाइड्रा हो गया। Organisms okay reproduce by asexual means also. Fungi reproduce and spread easily due to millions of asexual spores they, they produce, ठीक है। देखो इसमें एक चीज़ मेंशन किया गया है कि fungi multiply and spread easily due to the million of asexual spores. तो फंजाई एसेक्सुअली किससे रिप्रोड्यूस करती है, स्पोर्स से करती है। स्पोर्स क्या होते हैं, छोटे छोटे स्फेरिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं जो फंज-, फंगस प्रोड्यूस करते हैं, और उससे वो क्या करते हैं, अपनी कंटिन्यूटी को मेंटेन करते हैं। एक फंगई है वो बहुत सारे स्पोर्स प्रोड्यूस किया, उन स्पोर्स से क्या करेगा वो डिफरेंट डिफरेंट फंगई, अ, फंगस को जो है प्रोड्यूस करेगा, तो वो क्या हो गया, वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। यहाँ पे male fungi and female fungi की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चलो, in lower organisms like yeast and hydra we observe budding, ठीक है। ये हम लोगों को देखो ये चीज़ें ध्यान रखना, फंगस किससे रिप्रोड्यूस करते हैं, स्पोर्स से करते हैं, ठीक है। चलो इसको मार्क करते जाते हैं, आप लोग भी अपने बुक में सब मार्क करके चलिएगा। देखो क्या है इसमें, सॉरी थोड़ा सा नहीं है, हाँ ठीक है। ये जो फंगस है ये किससे करते हैं, ये, अ, फंगई जो है वो किससे करते हैं रिप्रोड्यूस, ये करते हैं आपके स्पोर्स से करेंगे। Lower organisms like yeast and hydra किससे रिप्रोड्यूस करेंगे, ये जो है आपके बडिंग से रिप्रोड्यूस करते हैं। प्लेनेरिया, ठीक है, ये एक, अ, वॉर्म होता है, flat worm. We observe true regeneration, that is fragmentation, organism regenerates the lost part, uh, its body and becomes a new organism, ठीक है। ये क्या करता है, uh, अब देखो वापस से समझते हैं। फंगस क्या करेगा, बहुत सारे स्पोर्स प्रोड्यूस करेगा, उससे बहुत सारी फंग-, फंजाई बनाएगा। उसके अलावा ईस्ट और हाइड्रा क्या करेंगे, बडिंग करेंगे, जो अपन लोगों ने, आ, आगे देखेंगे या प्रीवियस क्लासेस में आपने देखा होगा कि वो क्या करेंगे, अपनी खुद की बॉडी से एक छोटे छोटे बर्ड्स का फॉर्मेशन करेंगे और वो, वो बर्ड क्या बनेगा, एक नया इंडिविजुअल बन जाएगा, उनका प्रोजेनी बन जाएगा, उनका बच्चा बन जाएगा, ठीक है।
उसी तरीके से प्लेनेरिया, जिसको फ्लैट फॉर्म भी बोला जाता है, वो किसके थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं? रीजनरेशन। मतलब यदि प्लेनेरिया को बीच बीच से तीन चार पार्ट्स में काट दिया जाए तो एक एक पार्ट क्या करेगा, अलग अलग ऑर्गेनिज्म बन जाएगा, अलग अलग प्लेनेरिया बना देगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, फ्रेगमेंटेशन। इस तरीके से क्या होता है, तीन तरीके के जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, ये तीनों आपको ध्यान में रखना है। Fungus by spores, planaria by regeneration and yeast and hydra by budding, ठीक है। The fungi, the filamentous algae and the protonema of mosses all easily multiply by fragmentation. Fungi में या फिर कुछ एल्गी में या जो है प्रोटोनिमा में क्या होता है, या मॉसेस जो बोलते हैं, काइंड ऑफ, uh, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म, इन सब में क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन की प्रोसेस इनमें भी होती है। When it comes to unicellular organisms by bacteria, unicellular algae और amoeba, reproduction is synonymous with growth, that is increase in number of cells. देखो क्या होता है, अमीबा हो गया या कुछ जो यूनिसेलुलर एल्गी होती है, इसमें क्या होता है, ग्रोथ मतलब increase in number of cells. जैसे एक अमीबा होगा, वो अमीबा अपने आप को डिवाइड करके, अपने आप को ख़त्म करके दो डॉटर सेल्स का फॉर्मेशन करेगा। तो ये क्या हो गया, ये भी हो गया आपका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जो किसमें होगा, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में होगा। इसी तरीके से जो यूनिसेलुलर एल्गी, यूनिसेलुलर मतलब एक ही सेल जो सारे के सारे काम करता है, तो वहाँ पर भी क्या होगा कि खुद एक पेरेंट जो है वो अपने आप को डिवाइड करके नए प्रोजेनी को या नए बच्चों को जन्म देगा। चलो आगे देखते हैं। We have already defined growth as equivalent to increase in cell number और मास। हमने पहले ही पढ़ लिया कि ग्रोथ क्या होता है, कि इंक्रीज इन सेल का नंबर होता है या फिर मास होता है। Hence we notice that in single celled organism we are not very clear about the uses of the two terms growth and reproduction. ठीक है, सिंगल सेल में क्या कॉन्सेप्ट है इसका ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन का आगे देखते हैं। There are many organisms which do not reproduce, जैसे कि म्यूल्स हो गए, स्टेराइल, uh, स्टेराइल वर्कर्स भी हो गए, इनफर्टाइल, इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स हो गए, ये सब जो है वो किस तरीके से रिप्रोड्यूस करेंगे, ये जो है इनमें तो रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती नहीं है, तो इनको क्या बोलेंगे, इनको हम क्या लिविंग नहीं बोलेंगे, तो इसके बारे में अपन आगे देखते हैं। ठीक है, hence reproduction also can not be an, an all inclusive defining characteristic of living organisms. Of course no non living object is capable of reproducing और रेप्लिकेटिंग बाय इटसेल्फ। देखो क्या होता है, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं इंक्लूडिंग ह्यूमंस जो इनफर्टाइल होते हैं, जो कि रिप्रोडक्शन नहीं कर पाते ड्यू टू सम म्यूटेशंस और एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम। तो क्या हम उनको ये बोलेंगे कि भाई तुम तो जिंदा ही नहीं हो क्योंकि तुम रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हो? तो ऐसा नहीं है। मतलब कि जैसा मास एक एक्सक्लूसिव कैरेक्टर नहीं है ग्रोथ का, उसी तरीके से रिप्रोडक्शन भी नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं अपन। हम्म, ऐसा करते हैं कि ये वीडियो जो है वो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, तो आगे की चीज़ें जो है हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे अनदर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइफ से। और ये वाला वीडियो जो है यदि आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करो, ठीक है, वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। और बेल आइकॉन प्रेस करना नहीं भूलना ताकि सेकंड पार्ट की जैसे ही अप-, जैसे ही सेकंड पार्ट अपलोड होता है आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन मिल जाए। एक काम और करते हैं, मैं हाईलाइट कर देती हूँ जो चीज़ें आपको नोट करके रखनी है कि कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स किसके किसके थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। ये कुछ यहाँ पे, हम्म, देखो ये फंगई से है ना, यहाँ से करके आपको जो है ये फ्लैटफॉर्म्स या थोड़ा सा आगे तक के जो है यहाँ तक के इन चीज़ों को आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है, पढ़ाई करनी है, अपने बुक्स में मार्क करके रखना है कि कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स किसके किसके थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं। Okay, thank you, good bye, take care, see you soon.